नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करने वाले वर्कशीट नंबर दो, ये क्लास छठी के लिए geography के टॉपिक पर है। अगर आप यही वर्कशीट हिंदी में देखना चाह रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर देख सकते हैं। ये 18 सितंबर 2020 की है। यहाँ पर बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर अपने क्लास टीचर का नाम लिखेंगे। आज हम करने वाले हैं chapter one, the earth and the solar system. आज हम इस वर्कशीट में जानेंगे कि solar system क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। The sun, eight planets, satellites and some other celestial bodies known as asteroids and meteoroids form the solar system. तो क्या कह रहा है कि solar system किससे बनता है? द सन यानी सूरज, एट प्लैनेट्स यानी हमारे जो आठ प्लैनेट है जो सूरज के चारों तरफ घूमते हैं, सैटेलाइट्स, अब यहाँ पे जो सैटेलाइट्स की बात हो रही है ये नेचुरल सैटेलाइट्स हैं, आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स नहीं है। आर्टिफिशियल सैटेलाइट कौन से होते हैं? जो पृथ्वी पे इंसान बनाकर उसे स्पेस में भेजते हैं, वो आर्टिफिशियल सैटेलाइट होते हैं। और नेचुरल सैटेलाइट कौन से होते हैं? नेचुरल सैटेलाइट होते हैं जिनको हम आम भाषा में मून यानी चांद कहते हैं। जैसे अर्थ का हमारे पास एक नेचुरल सैटेलाइट है मून, जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। ऐसे अद-, दूसरे प्लैनेट्स के और भी बहुत सारे सैटेलाइट्स होते हैं, यानी ऐसा होता है कि कभी-कभार एक प्लैनेट के एक से ज़्यादा मून भी होते हैं, एक से ज़्यादा चांद भी होते हैं, तो वो उनके नेचुरल सैटेलाइट्स हैं। आगे देखते हैं, and some other celestial bodies. अब सेलेस्टियल बॉडीज़ का क्या मतलब है? सेलेस्टियल बॉडीज़ वो सारी नेचुरल चीज़ें हैं, यानी नेचुरली अकरिंग चीज़ें हैं, आर्टिफिशियल नहीं है। वो सारी नेचुरल अकरिंग चीज़ें हैं जो अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर है, यानी जो भी आप नेचुरल चीज़ अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर देख रहे हैं वो सब की सब सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं, including the sun, eight planets और ये सैटेलाइट्स जो है वो सारी सेलेस्टियल बॉडीज़ भी हैं, ठीक है। और इनके अलावा क्या कह रहा है कि इन तीन चीज़ों के अलावा और कौन सी सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं? एस्ट्रॉइड्स। एस्ट्रॉइड्स क्या होते हैं? एस्ट्रॉइड्स वो छोटे प्लैनेट होते हैं जो कि बड़े प्लैनेट्स जैसे अर्थ की तरह सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं, लेकिन वो छोटे प्लैनेट्स होते हैं, इसलिए हमको पू-, हम उनको पूरा प्लैनेट नहीं बोलते हैं, हम उनको एस्ट्रॉइड्स बोलते हैं, या हम उनको माइनर यानी छोटे प्लैनेट्स भी बोलते हैं, यानी माइनर प्लैनेट्स। और एंड मीटियोरॉइड्स। मीटियोरॉइड्स क्या होते हैं? मीटियोरॉइड्स होते हैं कोई भी ऐसी सेलेस्टियल बॉडी जो हमारे solar system में घूम रही है और वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाती है, यानी जो भी हमारे पृथ्वी के बाहर एटमॉस्फेयर के बाहर कोई भी चीज़ ऐसी है जो अर्थ के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाती है और इसके सरफेस की तरफ आने लग जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं मीटियोरॉइड्स। तो वो भी किसका हिस्सा है? हमारे solar system का। तो हमारे solar system में क्या क्या आते हैं? सबसे पहले सबसे बड़े आते हैं सेलेस्टियल बॉडीज़। ये सारी सेलेस्टियल बॉडीज़ हैं। कौन कौन सी? द सन, एट प्लैनेट्स और सैटेलाइट्स, और इनके अलावा अदर सेलेस्टियल बॉडीज़ जैसे कि एस्ट्रॉइड्स और मीटियोरॉइड्स। ये सब मिलकर क्या बनाते हैं? Solar system.
We often call it a solar family. हम अक्सर इसे क्या कहते हैं? सोलर फैमिली कहते हैं। With the sun as its head. और सन क्या है? इसका हेड है। जैसे आपके घर में आपके पापा या मम्मी कोई हेड होगा, वैसे ही हमारे solar system यानी हमारी सोलर फैमिली का हेड कौन है? सन यानी सूरज। चलिए आगे हम सन के बारे में पढ़ते हैं। The sun is in the centre of the solar system. वो क्या कह रहा है? सन कहाँ पर है? इसके बिल्कुल बीचों बीच है। It is huge and made up of extremely hot gases. वो क्या कह रहा है कि ये साइज में बहुत ही बड़ा है और किससे बना है? बहुत ही गर्म गैसेस से बना है। The sun is the ultimate source of heat and light for the solar system. वो क्या कह रहा है कि सूरज जो है गर्मी और प्रकाश का सोर्स है हमारे solar system के लिए, यानी वो बहुत लंबे समय तक हमें क्या देगा? हीट और लाइट देता रहेगा, सिर्फ हमें ही नहीं पूरे solar system को। तो चलिए अब देखते हैं प्लैनेट्स कौन-कौन से हैं। देयर आर एट प्लैनेट्स, यानी आठ प्लैनेट्स हैं इन आवर solar system, हमारे solar system में। In order of their distance from the sun, वो क्या कह रहा है कि सूरज के अगर हम ऑर्डर लगाएं कि सबसे पहले कौन सा आता है, फिर कौन सा आता है, फिर कौन सा आता है, तो उनका ऑर्डर क्या होने वाला है? ये होने वाला है। सबसे पहले प्लेनेट आता है मरकरी, फिर आता है वीनस, फिर आता है Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. तो ये हमारे आठ प्लैनेट्स हो गए हैं। किस ऑर्डर में? सूरज से डिस्टेंस के ऑर्डर में। वो मर्क्यूरी के बारे में बता रहा है, Mercury is the nearest to the sun. हाँ, जैसे कि हमने ऊपर ऑर्डर में देखा कि सूरज के सबसे पास कौन है? मर्क्यूरी है। Venus is considered as Earth's twin because its size and shape are very much similar to that of Earth. वो क्या कह रहा है, वीनस को हम अर्थ का ट्विन भी बोलते हैं। जैसे भाई बहन हो जाते हैं या दो भाई ट्विन्स हो जाते हैं ना बिल्कुल एक जैसे, तो वो क्या कह रहा है कि वीनस को हम अर्थ का ट्विन भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि वीनस का साइज यानी वीनस के प्लेनेट का साइज और उसकी शेप बिल्कुल कैसी है? अर्थ के जैसी है। जैसे अर्थ का साइज और शेप है वैसा ही वीनस का है, तो इसलिए उसको अर्थ का ट्विन भी बोलते हैं। तो चलिए आगे कुछ क्वेश्चन हैं, हम इनका आंसर दे देंगे। सबसे पहले question number one, which planet is nearest to sun. वो क्या कह रहा है, सूरज के सबसे पास कौन सा प्लैनेट है? ये अभी हमने पढ़ा है तो इसको हम लिख देते हैं। इसका आंसर है मर्क्यूरी। चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। What is the ultimate source of heat and light for the solar system. तो वो क्या कह रहा है, हमारे solar system के लिए अल्टीमेट सोर्स क्या है हीट और लाइट का? अभी हमने पढ़ा था, ये है सन यानी सूरज। तो चलिए नंबर तीन पर आते हैं। Write the name of all the eight planets of the solar system. यहाँ पे आपको क्या करना है, सारे आठ प्लैनेट के नाम लिखने हैं। तो ये नाम इधर लिखे हुए हैं, ये सारे आठ नाम इधर लिखे हुए हैं, आप इसको अपने आंसर में लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। Why is the Venus considered as Earth's twin. वो क्या कह रहा है कि वीनस को अर्थ का ट्विन क्यों माना जाता है? इसका जवाब यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो यहाँ से।
Venus is considered as Earth's twin because its size and shape are very much similar to that of Earth. वो क्या कह रहा है कि वीनस को अर्थ का ट्विन क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसका साइज और शेप बिल्कुल अर्थ की तरह है। तो आप ये अपने आंसर में लिख सकते हैं ये वाली लाइन, इसके साथ आपका आंसर पूरा हो जाएगा। आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।